जब साधना से सब सिद्धियाँ आ जाती हैं तो यह सब भी बिल्कुल संभव है कि हम एक ही समय पर दो जगह हो सकते हैं। बिना एल्डर्स के परमिशन के संन्यास नहीं दिया जाता है। इनको आ, जो है वो भगोड़ापन का भाव है। ये फिजिकल लाइफ में जितनी मेहनत करने की ज़रूरत है एक रोजगार के लिए, एक जीवन के लिए, भोजन कमाने के लिए, उससे अधिक मेहनत, अधिक साधना लगती है जब हम आध्यात्मिक जगत में प्रवेश करें, जब हम superhuman बनना चाहें।
हम क्या माइंड रीडर्स को हम superhuman बोल सकते हैं?
बिल्कुल भी नहीं। माइंड रीडर जो है वो ट्रिक है, वो इल्यूजन क्रिएट किया गया है, सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चल रहा है और वो कुछ चीज़ें ऐसी कर रहे हैं जो आपको वो भ्रम पैदा हो रहा है। हमारे भीतर प्योरिटी तब आएगी जब हम प्रकृति के नियमों के साथ चलेंगे। अगर हिंसा यानी कि अगर हम एनिमल फूड, नॉनवेज फूड ले रहे हैं तो ये प्रकृति के नियमों के अनुकूल नहीं है। अब रात में सोने का समय है तो नींद आ रही है, तब वो दुख नहीं है। अब हम रात के सोते समय अगर हम व्हाट्सएप चला रहे हैं, अगर हम फिल्म्स देख रहे हैं, अब रात में हम नहीं सोए तो हम दिन में फिर नींद आएगी, तब वो दुख ला रही है।
नमस्कार, मैं नेहा राजपूत आप सभी का mystery of life part two में स्वागत करती हूँ। जी हाँ, ये पार्ट टू है और जीवन के रहस्यों को खोलने के लिए हमारे साथ हर बार की तरह expert Dr. S Ranjan ji मौजूद हैं स्टूडियो में। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक बार। आज हम बात जिन टॉपिक्स पे करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो सवाल भी आए हैं हमारे व्यूअर्स की तरफ से ही, और मैं ये चाहूंगी कि आप जो है, आपका जो तरीका है लोगों को बताने का वो बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है उनको जानने में, क्योंकि आप साइंस को भी और स्पिरिचुअलिटी दोनों को कनेक्ट करके तब उनको आंसर करते हैं। तो आज जो सवाल है वो है बहुत ही इंटरेस्टिंग, वो है एस्ट्रल ट्रेवल के बारे में। हमने आ, सुना था, बचपन से सुनते आते हैं, या हमने बहुत सारे महाभारत, बहुत सारी चीजें देखी हैं जिसमें एक साधु महात्मा जो है एक जगह पे होते हैं, अचानक से वहां से गायब होते हैं, दूसरी जगह पहुंच जाते हैं, यानी एस्ट्रल ट्रेवल करते हैं, जिसको आज के जमाने में इसको ये टर्म दिया गया है। क्या ये पॉसिबल है यहाँ से गायब होके वहां पहुंच जाना?
ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है। मैंने खुद ने अपने गुरु के बारे में ऐसा सुना है कि उनको दो जगह पे देखा गया। और एक बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है योगी कथामृत, परमहंस योगानंद की autobiography of Yogi. Steve Jobs ने अपने फ्यूनरल पे उस बुक को बंटवाया था, जैसे यहाँ पे हम भगवत गीता बंटवाते हैं, उन्होंने योगी कथामृत ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी को बंटवाया। उस पुस्तक में ऐसा जिक्र आता है स्वामी प्रणवानंद नाम नाम के साथ कि उनको दो जगह पे, एक जगह पे वो अपने किसी कोई व्यक्ति उनसे मिलने के लिए आया है तो उनसे बात कर रहे हैं, और किसी और व्यक्ति को मिलने को मिल बुलाना है तो वहाँ जा पे जाकर भी उसको बुला के आ जाते हैं। तो एक साथ दो शरीरों का होना ये एक अलग बात हो गई क्वालिटी वाइज, क्योंकि जब हम थोड़े से बारीकियों में जाएंगे दोनों अलग आयाम हैं। और जो आप एस्ट्रल ट्रैवल एक कर रहे हैं कि हम एक टाइम पे एक ही जगह पे हैं लेकिन किसी जगह पे दूसरी जगह पे अपने आप को टेलीपोर्ट कर लिया हो, टेलीपोर्टेशन, तो ये सभी पॉसिबल है।
ये सभी साधना की गहराइयों पे संभव होता है ना, जो हम सिद्धियों की बात आती है। पतंजलि योग सूत्र के तीसरे सेक्शन में विभूति पाद में सिद्धियों का जिक्र आता है। तो जब सिद्धियां, जब साधना से सब सिद्धियां आ जाती हैं तो यह सब भी बिल्कुल संभव है कि हम एक ही समय पर दो जगह हो सकते हैं, या कोई व्यक्ति फिजिकली मूव नहीं किया लेकिन फिर भी उसको दूसरी जगह पर देखा गया। ऐसा नीम करोली बाबा के साथ या और दूसरे संतों के साथ हुआ है। उन्हें जेल में बंद कर दिया गया और बाद में दूसरे लोग देख रहे हैं कि वो अपने आप जेल से बाहर आ गए हैं। जेल तो बंद है लेकिन उनको दूसरी जगह पे जो जेलर है वो देखकर हैरान, तो फिर उसको वो संत नॉर्मल वे में कह भी रहे हैं कि तुम अपना काम कर रहे हो, मैं अपना काम कर रहा हूँ। तो यह सब भी जिसको हम superhuman के रूप में कह, कह सकते हैं, यह पॉसिबल है। लेकिन हम साधना के गहर-, गहराइयों को जब जानेंगे तो फिर यह सब पहलू हमारे सामने खुलते हैं।
यानी कि एस्ट्रल ट्रेवल जो है ये साधना के द्वारा किया जा सकता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना।
जी बिल्कुल,
ये मतलब फिर भी एक मिनट के लिए मेरा ये सवाल आपसे फिर दोबारा से यही रहेगा, इसको मैं थोड़ा और चाहूंगी कि आप एक्सप्लेन करके समझाएं कि साधना से, अगर मेडिटेशन से इतना आसान होता ये कर पाना तो शायद और भी लोग कर लेते, बहुत सारे लोग कर लेते।
हाँ देखिए,
कठिन क्या है, साधना या फिर जो है इंसान का वो जो है की इच्छा, मतलब इच्छा नहीं होती है या साधना कठिन है, दोनों में से कठिन क्या है?
आदि शंकराचार्य ने तीन चीजें दुर्लभ कही है। पहली चीज उन्होंने दुर्लभ कही है मानव जन्म। दूसरी बात कही है कि मानव जन्म में आ जाने के बाद फिर आध्यात्मिकता की प्यास पैदा होना। तो बहुत लोगों के पास तो ये कंसेप्ट ही राइट वे में नहीं पहुंचता कि हाँ ऐसा पॉसिबल है। और जब फिर एक बार उसकी प्यास पैदा हो जाए तो राइट टीचर, राइट गुरु का मिलना वो दुर्लभ है, है ना। अगर हम इन सभी अभ्यासों के लिए, इन सभी चीज़ों के लिए ना धैर्य की आवश्यकता होती है, और धैर्य बहुत रेयर बात है, है ना। लोग जल्दी चाहते हैं। जब तक किसी भी व्यक्ति के जीवन में ये जल्दी की चाहत होगी तो वो एस्ट्रल ट्रैवल जैसे गंभीर विषय की गहराइयों में उतर ही नहीं पाएगा। उसके पास वैसा मटेरियल मिल जाएगा जो एस्ट्रल ट्रैवल से भटका के कहीं और कुछ रिलेटेड चीज़ों में उलझ जाएंगे। तो धैर्य होना और धैर्य के साथ फिर राइट टीचर का, राइट एजुकेटर का, गुरु का ढूंढना, तो एस्ट्रल ट्रैवल, शरीर पर काया प्रवेश, अपने शरीर से बाहर निकल के हो जाना, वह भी संभव है।
इसके बारे में मतलब बुक्स वगैरह जो है वो भी है, जैसे आपने नाम लिया कि नीम करोली बाबा का नाम लिया आपने, तो क्या बुक्स वगैरह भी हैं जिनको पढ़ के लोग इसके बारे में और जानकारी पा सकते हैं?
जी बिल्कुल है। हाँ देखिए, हाँ बिल्कुल जान सकते हैं। तो इसमें ऐसा है कि भारतीय आध्यात्मिकता में इन सभी अ-, अ-, अवस्थाओं को विशेष महत्व नहीं दिया गया है, बल्कि ऐसा भी कहते हैं कि ये सभी जो हैं वो जो परम अवस्था तक पहुंचना है, जो मोक्ष पद है, उसके लिए रुकावट है, क्योंकि फिर अलग-अलग पिटफॉल में फंस जाते हैं। जैसे हम अगर हम इसको एज ए शक्तियाँ और सिद्धियाँ के रूप में जब समझते हैं तो क्या इसको पाने से कुछ विशेष करना आ जाएगा? तो पावर, पावर करप्ट्स, और जितना ज़्यादा पावर हो उतना ज़्यादा करप्शन की पॉसिबिलिटी होती है। तो अध्यात्म में तो यह बताया गया है कि पावर से ज़्यादा प्योरिटी का महत्व है। आप एस्ट्रल ट्रैवल जानना चाहते हैं, क्यों जानना चाहते हैं, पहले उस पॉइंट को समझना जरूरी है कि अगर आपका उद्देश्य लोक कल्याण हो, अगर आपका उद्देश्य दूसरों को हेल्प करना हो, तब आपको इस विषय पर बताने वाले जो गुरु हैं वो आपके सामने आप रहस्यों को खोलेंगे। अगर आप इसे चाहते हैं कि इससे मैं कुछ अपने, आ, अपने ला-, अपनी लाइफ में कुछ शॉर्टकट आप ढूंढना चाहते हैं या आउट ऑफ क्यूरियोसिटी करना चाहते हैं, तो क्यूरियोसिटी से ये सारी चीज़ें नहीं खुलती हैं, क्योंकि क्यूरियोसिटी जब हो तो उस व्यक्ति के पास पेशेंस नहीं होता है साधना को समझने के लिए, चीज़ों को ठहरने के लिए। योग में आती है यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि। वास्तव में तो पहले धारणा आनी चाहिए। हम ध्यान की जब बातें कर रहे हैं, ये, ये, ये जो अवस्थाएं हैं, ये ध्यान और समाधि, इन दोनों के बीच की अलग-अलग अवस्थाएं हैं। जो एस्ट्रल ट्रैवल है, हम ध्यान को शॉर्टकट की तरह ढूंढ के समझ के कर रहे हैं। अगर हम प्रॉपर जाएं, जब हम ध्यान में ठीक से उतरें, तब इन सभी अवस्थाओं को हम समझ पाएंगे और फिर हम इसके जीवन में पा सकते हैं, अगर हमारा उद्देश्य पवित्र हो।
तो एक तरीके से कह सकते हैं जो एस्ट्रल ट्रेवल करते हैं सुपर ह्यूमन होते हैं। तो क्या सुपर ह्यूमन होते हैं?
बिल्कुल होते हैं। अरविंदो है ना, महर्षि अरविंदो ने तो सुपर ह्यूमन नाम का कंसेप्ट भी दिया कि हमें सुपर ह्यूमन बनना चाहिए। हम लोगों को सुपर ह्यूमन के रूप में तैयार करने के लिए वो प्रयास भी करते रहे, है ना। सुपर ह्यूमन बनना मतलब कि जो चीज़ें रेयर हैं, जो कहीं कहीं पे आती हैं, उसको प्रॉपर लोगों को सिखाकर वैसा किया जा सके तो ऐसा पॉसिबल है। मुश्किल क्या है, रेयर क्या है? प्योरिटी, पवित्रता, कि इन चीज़ों को पाने के बाद भी आप लोक कल्याण के लिए जीवन जिएंगे।
तो एक ह्यूमन को सुपर ह्यूमन बनने के लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, सुपर ह्यूमन में आ, पहले तो हम ह्यूमन बन जाएं, है ना। ह्यूमन बनना यानी कि जो हम अपने आप को जानते हैं क्या, ह्यूमन में आता है मैन या मनुष्य में मन, मानव। तो हम अभी अपने मन को कितना समझते हैं। हाँ, हम बाहरी चीज़ों में अधिक उलझ जाते हैं, हम अपने भीतर तो जाने के लिए अभी तैयार ही नहीं है, भीतर उतरने के लिए हमारे पास अभी ठहराव ही नहीं है। तो मनुष्य जब हम बने, जब हम मैन बने, उसके बाद हम सुपर ह्यूमन भी बन सकते हैं। तो हमें अपने आप को समझने की ज़रूरत है, हमें मेडिटेशन को समझने की ज़रूरत है। मेडिटेशन में उतरते हुए जब हम माइंड को समझते जा रहे हैं, जब हम मनुष्य बन गए हैं, तो फिर superhuman बनना भी पॉसिबल है, जो साधना के ही आगे की कड़ियाँ हैं।
अच्छा, एक और मेरा क्वेश्चन रह गया था एस्ट्रल ट्रैवल जब आप, हम बातें कर रहे थे उसके बारे में, तो जैसे मैंने बचपन से सुना है, हमारी दादी नानियाँ कहती हैं कि हमारे जैसे सात लोग और हैं, हमारे जैसे इतने लोग और हैं। क्या ऐसा होता है कि हमारे जैसे और लोग भी हैं कहीं और?
देखिए, इसके लिए मैं कहूँगा कि धुआँ वही उठता है जहाँ पे आग होती है, है ना? ऐसे कोई भी कंसेप्ट आते हैं तो कुछ व, या तो वही कंसेप्ट हो या उससे मिलता-जुलता कुछ कंसेप्ट हो। ये जो आप बातें कह रही हैं ना, इसके लिए बातें कंसेप्ट है पैरेलल सोल्स, कि हमारे जैसे हमारे ग्रुप सोल्स के दूसरे सोल्स हैं जो साथ हो या ना हो, लेकिन हमारे जैसे तो और भी हैं। यानी हम जहाँ से निकले हैं, हमारा जो सोर्स है, हमारा जो पेरेंट सोल है, जिसको कि प्रज्ञात्मा कहा जाता है, ओवर सेल्फ, ओवर सोल से जब हम निकले हैं तो हमारे जैसे और भी निकले हैं। हाँ, वो कितने काउंट का नंबर में है वो स्पष्ट रूप से नहीं पता, लेकिन हमारे जैसे और तो होते हैं।
क्योंकि मैंने बहुत जगह पे ऐसे पढ़ा हुआ है कि जैसे एक ही शक्ल का, एक ही जैसे एकदम दिखने वाला इंसान कहीं और भी देखा गया है।
नहीं, आ, वो शकल कर देंगे। यहाँ पर जो बात हो रही है वो हमारे कारण शरीर की हो रही है ना। हमें थोड़ा सा और समझना पड़ेगा कि जो हमारा ये स्थूल शरीर है, स्थूल शरीर के पीछे सूक्ष्म शरीर है और सूक्ष्म शरीर के पहले पीछे कारण शरीर है। जो वो एक जैसे हो रहे हैं तो उनका कारण शरीर एक होगा, फिजिकल शरीर एक नहीं होगा। फिजिकल शरीर के देखने के तल पे तो अलग-अलग ही होंगे, वो कभी मिल गए हो तो एक अलग संजोग की बात है। एक ही आत्मा कई अलग-अलग शरीर में या एक आत्मा के ग्रुप सोल्स के अलग-अलग व्यक्ति,
नहीं, मैं आउटर बॉडी की बात कर रही हूँ, मतलब मैंने बहुत सारी जगहों पे ऐसा पढ़ा हुआ है, इसलिए मैं बता रही हूँ आपको कि आउटर बॉडी मतलब एकदम डिट्टो जैसे आप यहाँ हैं, आप ही जैसा किसी और को देखा गया है कहीं और पे।
उस तो वो, वो तो जुड़वा की बात हो गई है।
नहीं, जुड़वा भी नहीं है वो, वो दोनों का कोई कनेक्शन नहीं, लेकिन ऐसा देखा गया है बहुत सारी जगहों पे, ऐसी चीजें मैंने पढ़ी हैं।
हाँ।
तो ये क्या है?
आ, आ, मेरे अनुभव के अनुसार, मेरी समझ के अनुसार तो ऐसा नहीं है। पैरेलल सोल्स का कंसेप्ट है कि हम जैसे हैं दूसरे लोकों में मल्टी डायमेंशनल मल्टीवर्स के कंसेप्ट को अगर हम समझते हैं तो हमारे जैसे दूसरे लोकों में व्यक्ति हैं और फिर इस पैरेलल वर्स के ये जो पैरेलल सेल्फ हैं, हम अपने मेडिटेशन के माध्यम से, हम सेल्फ हिप्नोसिस के माध्यम से हम उनसे कनेक्ट करके टैलेंट का एक्सचेंज कर सकते हैं। और ऐसा भविष्य में ऐसा संभव भी हो सकता है कि जब हम अपने पैरेलल सेल्फ से टैलेंट्स को एक्वायर कर लें।
मतलब पैरेलल सेल्फ आप ये कहना चाहते हैं कि मतलब उनका हमारे आउटर लुक से कोई कनेक्शन नहीं होगा, जस्ट इनर जो आप बोल रहे हैं आत्मा, उसका कारण शरीर का, तो मतलब वो दिखने में सेम नहीं होंगे लेकिन हम कनेक्ट कर सकते हैं उनसे आने वाले समय में।
नहीं, हाँ, कारण शरीर का, यस यस यस।
चलिए, तो बहुत अच्छी बात बताई आपने। superhuman के बारे में भी आपने एक चीज जो बताई कि ह्यूमन superhuman बन सकते हैं।
हाँ।
अगर superhuman होते हैं तब तो फिर सुपर विलन भी होते होंगे, जैसे कि एवेंजर है तो थैनोस होता है, तो क्या ऐसा है <laughs> कि विलन्स भी होते हैं, सुपर विलन्स?
देखिए, superhuman जो है एक तरह से आ, हमारी जो संभावना है, उसको ही अनफोल्ड होने की बात है। और ये हर एक व्यक्ति की संभावना है अगर वो इस दिशा में प्रयास करता है तो। अब सुपर ह्यूमन के कंसेप्ट्स को अगर हम थोड़ा अच्छे से समझें, अब अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में हम देख सकते हैं, आयु के कॉन्टेक्स्ट में, भोजन के कॉन्टेक्स्ट में या कुछ एबिलिटी के कॉन्टेक्स्ट में। जैसे एक मूवी है, एक चीज़ मिलेगी वंडरफुल, उसमें ऐसे ऐसे बताई गई है एडगर केसी नाम के एक व्यक्ति की बात, जो सपने में, जो ट्रांस में जाकर आधी नींद की अवस्था में जाके सामने वाले व्यक्ति के जीव के बारे में बताए थे कि इसके शरीर में कौन-कौन सी बीमारियां हैं। डॉक्टर टेस्ट करके नहीं पता कर पा रहे हैं और वो नी-, नींद में जाकर ट्रांस स्टेट में जाकर बता दे रहे हैं। हाँ? तो उनकी क्या है, extra sensory abilities, ESP, extra sensory abilities उनकी जो है वो एक्टिवेटेड है। लेकिन वो उसको कब एक्सेस कर रहे हैं? जब वो ट्रांस में जा रहे हैं, आधी निद्रा की अवस्था में जा रहे हैं। तो हम उसको कॉन्शियसली मेडिटेशन के थ्रू हम जाकर जान जा सकते हैं। तो सुपर ह्यूमन को हम समझें तो सुपर ह्यूमन सभी के भीतर की संभावना है अगर वो इस दिशा में प्रयास करता है तो। लेकिन हमारी लाइफ में प्रायोरिटीज़ कुछ और हैं, हम पैसों के लिए, हम इज्जत के लिए ही ज़्यादा अपने ला-, लाइफ में भाग दौड़ किए किए कर रहे हैं। तो जब हम अब उस दिशा में आगे ही नहीं जा रहे हैं तो हमारे जीवन में वो नहीं आता। तो सुपर ह्यूमन कोई विशेष रूप से नहीं है, हमारी ही दैविक संभावना है जिसके तरफ अगर हम जाते हैं तो वो खुलता है। तो सुपर ह्यूमन कोई दूसरे ग्रह से कोई नहीं आ रहे हैं, हम में ही जो विकसित करना चाहते हैं। जैसे मैं जिक्र करूंगा, अ, मैं जिनसे मिला हुआ भी हूँ, सूर्ययोगी स्वामी उमाशंकर जी, बंगाल में उनका आश्रम है। तो वो हिमालय में जब वो ध्यान साधना कर रहे थे तो ऐसा हुआ कि उनकी भूख प्यास जो है वो चली गई। वो उनको भूख नहीं लग रही है लेकिन उनको कोई वीकनेस नहीं आ रही है। और फिर ऐसा करते हुए कि उनको वो भोजन कर ही नहीं रहे हैं लेकिन नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं। और लगभग चार महीने तक वो ऐसे ही साधना करते रहे। फिर उनके गुरु ने कहा कि दुनिया में शांति की ज़्यादा ज़रूरत है, दुनिया में ध्यान प्रचार की ज़रूरत है, तो तुम संसार में जाओ और इन बातों को सिखाओ। तो फिर वो हिमालय से लौटे और फिर बंगाल के गांव में उन्होंने अपना आश्रम शुरू किया। तो जो वो भोजन जो वो नहीं कर, कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, क्या है, क्या हो रहा है यहाँ पर, जो प्राण ऊर्जा है, जो भोजन जो है वह भी प्राण ऊर्जा के एक माध्यम है। तो उनकी साधना में उनका प्राणमय कोष कुछ ऐसा खुल गया है कि वो खुद से वातावरण से प्राण व-, ऊर्जा को एब्जॉर्व कर पा रहे हैं। जो हम भोजन के माध्यम से एब्जॉर्व करते हैं तो उनकी बॉडी में भी न्यूट्रिशन के लिए एनर्जी तो जा रही है, लेकिन उसके लिए अल्टरनेट सोर्स चैनल्स खुल गए हैं
ओके।
जिसकी वजह से वो हो रहा है। तो ये सुप्रा ह्यूमन का एबिलिटीज़, क्वालिटीज़ किसी भी व्यक्ति के जीवन में आ सकती है और अगर हम उसको समझते हैं तो वो जल्दी आ सकती है। तो सुप्रा ह्यूमन कोई दूसरे ग्रह से आए हुए चूंकि नहीं है, वो हम में ही से कोई कोई विकसित होता है।
तो जब कोई दूसरे ग्रह से आए हुए जब कोई सुपर ह्यूमन नहीं है तो कोई सुपर विलेन जैसा चीज़ भी फिर नहीं होती है।
एक चीज और मैं पूछना चाहूंगी, जैसे क्या हम देवताओं को सुपर ह्यूमन कह सकते हैं?
नहीं, देवता एक अलग कैटेगरी के हो जाते हैं, है ना। जब ज-, जब मनुष्य है, मनुष्य शरीर में हमारे पास कर्मबंधन है और हम बार बार जन्म लेते हैं और अनुभव लेते हैं, अलग अलग परिवार में अलग अलग रोल निभाते हैं और फिर आ-, जीवन आगे से आगे चलता है। देवताओं की कैटेगरी ही अलग है, है ना। देवता जो है वो अगर हम क्वालिटी वाइज देखें तो उनको देने का गुण आ गया। तो जब अगर हम देना सीख जाएं तो हम में वो दिव्य गुण आने लग जाएंगे, हम देवता समान बनने लग जाएंगे। लेकिन वो कैटेगरी अलग है, तो देवता मनुष्य नहीं बनते इन जनरल, मनुष्य देव, हाँ, मनुष्य देवता बन सकता है।
अच्छा, तो एक सवाल मेरा और भी है, सुपर ह्यूमन की बात कर रहे हैं, हर युग में एक देवता हुए, उन देवता के पास बहुत सारी शक्तियां हुई, उन्होंने मानव शरीर लिया, उनकी मृत्यु भी हुई, तो उस युग के सुपर ह्यूमन वो हुए। अभी कहते हैं ना कि जैसे अभी कलयुग चल रहा है तो कल्कि अवतार लेने वाले हैं, तो ऐसा कह सकते हैं कि इस युग के सुपर ह्यूमन कल्कि होंगे या और भी नॉर्मल लोग सुपर ह्यूमन हो सकते हैं?
अगर हम राम की बात कर रहे हैं तो राम को भी सिखाने के लिए उनके गुरु रहे, है ना। वो वशिष्ठ जी के पास जाकर, विश्वामित्र जी के पास जाकर वो अस्त्र विद्या लेते हैं, वशिष्ठ जी के पास जाकर वो आध्यात्मिक विद्या लेते हैं। तो उनकी भी ट्रेनिंग हो रही है, है ना, उनको भी सिखा सिखाया जा रहा है। तो ये यहाँ पर सीखने की ही बात है, साधना की ही बात है कि जिससे उनके भीतर वो चीज़ अनफोल्ड होती है। तो संभावना के रूप में हम सभी के भीतर वो सुपरा ह्यूमन बनने की एबिलिटीज़ हैं, जो उनको हम देवता कह रहे हैं उस तरह से। तो मनुष्य ही देवता बन सकते हैं, लेकिन देवताओं को एक अलग कैटेगरी माना जाता रहा है। और जब हम अलग मान लेते हैं तो फिर हम अपने आप को जो हमारे पास है हम बस उसी से संतुष्ट हो जाते हैं। हम अपनी साधना के द्वारा अपनी एबिलिटीज़ को, अपनी इंद्रियों को विकसित कर सकते हैं।
यानी कि आ, कह सकते हैं कि वो इंसान जिसने अपने इंद्रियों पे काम किया, जिसने साधना किया, जिसको जो बहुत सारी शक्तियां जिसके अंदर आ गई, जैसे आ, हमने भी बात की एस्ट्रल ट्रेवल की, तो वो भी एक तरीके की शक्ति ही हुई कि वो सब चीजें, तो ये सारी चीजें पॉसिबल हैं, लेकिन साधना, मेडिटेशन जो है अपनी इंद्रियों पे काबू करने का, अपने चक्रास को बैलेंस करने का, ये भी कह सकते हैं।
हाँ। जी बिल्कुल।
और उसके लिए इंसान को चाहिए पेशेंस, धैर्य, जो आपने कहा था।
हाँ, धैर्य चाहिए और प्योरिटी चाहिए। मैं किस इंटेंशन से, किस मोटिव से आप कर रहे हैं। अगर आपका शॉर्ट टर्म बेनिफिट है, अगर आपका पर्सनल बेनिफिट है, तो ये चीज़ें आपके सामने ज़्यादा नहीं खुलती हैं। आपको जो सूक्ष्म जगत के जो जिनको हम देवता की बात कर रहे हैं, वो हमारी जर्नी को, हमारे प्रोसेस को सुपरवाइज करते हैं और हमारे सामने जो वो चीज़ नहीं खुलती है। लेकिन जब हमारे पास वो प्योरिटी हो, वो इंटेंशन हो और उसके साथ साथ साधना भी हो, तो फिर समय आने पे वो हमारे सामने खुलने लग जाता है, जिसको सिद्धियाँ कहा गया है। हम सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर के तल पे जागने लग जाते हैं और सूक्ष्म शरीर का और कारण शरीर का उपयोग करने लग जाते हैं और वो इन सुपरा ह्यूमन हमें बना देते हैं।
superhuman की बात कर रहे हैं तो एक और, अभी मैं हाल ही में बनारस गई थी, वहां पे मैंने एक ऐसे ऋषि से मिली थी, मतलब साधु महात्मा थे, घाट पे बैठे हुए थे। लोग कहते हैं वो 100-150 साल तक हैं, और ऐसे आपने भी बहुत सारे सुने होंगे कि बिना खाए पिए, बिना जो है इंसान जो है वो हम जैसे डेली एक्टिविटीज करते हैं, वो साधना में बैठे बैठे इंसान 100 साल 150 साल ऐसे जीवित रह गया। ये क्या ये superhuman है <laughs> या ऐसी शक्तियां इंद्रियों पे काबू के लिए करके हो जाएंगी?
अगर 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 हाँ, अगर हम भारत की एवरेज आयु 70 साल 80 साल समझते हैं तो जो 100 साल से अधिक जी रहे हैं, 150 साल, 200 साल, 500 साल, हज़ार हज़ार साल, तो उनको हम superhuman ही कह सकते हैं। और ऐसे बहुत सारे हुए हैं। देवराहा बाबा, उनकी उम्र 700 साल बताई जाती है। गुजरात में ऐसे लियोनार्ड और नाम के एक एक वैज्ञानिक ने इस ऐसे सिद्धों पर जो सैकड़ों साल जी, जीवन जीते हैं उन पर वो काम किया था, किया था। और उन्होंने तो एक ऐसी भी जगह पता कर ली थी कि जहाँ पे एक विशेष समय पर वो हजारों साल जीने वाले सिद्धनाथ जो हैं वो स्नान के लिए आते हैं और लोगों को वो वहाँ पे जाके उनके वो दर्शन कर सकते हैं। उनमें से अगर कोई बात करने के लिए ओपन हो तो उनसे बात कर सकते हैं। तो उम्र को लंबा करना यह बिल्कुल संभव है। हमें उसके लिए फिर उसकी बारीकियों में जाना पड़ेगा कि वो क्या अपने चक्रों के साथ, अपनी नाड़ियों के साथ किस प्रकार काम कर रहे हैं। जैसे देवराहा बाबा की डिटेल में जब जा, जाएं तो हमारे अंदर इड़ा नाड़ी और पिंगला नाड़ी होती है। तो इड़ा नाड़ी और पिंगला नाड़ी को जब उन्होंने संतुलित कर लिया और दिन के समय, जिस समय नॉर्मली हम काम करते हैं और पिंगला नाड़ी एक्टिव होती है, अगर इंगला नाड़ी को एक्टिव कर लेते हैं तो जब ये नाड़ियों का जो स, को सम कर लेने से जो है प्राण जो है वो अधिक सुचारू रूप से चलने लग जाते हैं और उम्र जो है वो लंबी होने का वो एक राज है। कई सारे यहाँ पर गहराइयाँ हैं। जनरली इन चीज़ों को ओपन पब्लिक में जनरली नहीं बताया जाता है क्योंकि मिसयूज होने की संभावना है। अगर जो ज्ञान है अगर इनकरेक्ट हैंड में खुल जाए, पहुंच जाए तो उसका मिसयूज होता है। तो मिसयूज ना हो इसलिए ज्ञान को छुपाया जाता है, लेकिन पॉसिबल तो है अगर हमारे पास प्योरिटी हो, अगर हमारे पास सीखने के लिए पेशेंस हो और उस विद्या को समझने सीखने के लिए जितना समय लगाना चाहें, जितनी की ज़रूरत है, अगर उतना लगाने के लिए हम तैयार हों तो हमारे भीतर ये चीज़ें बिल्कुल खुलती हैं। Bihar school of yoga, Swami Satyanand Saraswati अपने गुरु के पास जब गए तो कई सालों के लिए उन्होंने सिर्फ उनसे बिल्कुल बस बेसिक आश्रम के काम करवा रहे हैं, उनको शिक्षण देने का काम जो है लंबे समय तक, कई सालों तक नहीं हुआ। लेकिन इनके भीतर भी बिल्कुल जुनून था, धैर्य था। 12 साल तक वो बस झाड़ू बुहारी करते रहे, वॉलंटियरिंग का काम करते रहे। लेकिन जब उनके गुरु स्वामी शिवानंद ने जब उनको बात, उनकी उनकी कर्मठता से, उनकी सेवा भाव से प्रभावित हुए। तो एक दिन बस बैठे और सारा ज्ञान, अपना सारा ज्ञान उनमें ट्रांसफ़र किया और उस दिन से वो देश विदेश योग के, अध्यात्म के प्रचार प्रसार के काम में निकल गए। तो प्योरिटी, और जहाँ पे समझ में आए, जहाँ पे ज्ञान हमें लगे, वहाँ पे अपना पूरा डिवोशन, डेडिकेशन और डिवोशन गुरु के लिए, जो शास्त्र है, यह जो अध्यात्म शास्त्र है, इसके लिए जब आती है तो ये सुपरा ह्यूमन एबिलिटीज़ जो है अधिक, जैसे उम्र को लंबा करना, वो पॉसिबल है।
यानी कि ये सारी चीज़ें, मेडिटेशन एक बहुत बड़ी चीज़ है जो मैं आपसे बातें जब से कर रही हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेडिटेशन एक ऐसी चीज़ है जिससे कि बहुत सारी चीज़ें लाइफ में चेंज की जा सकती हैं, आप अपने सुख को पा सकते हैं।
जी।
अब सुख से मुझे एक और क्वेश्चन आ गया कि जैसे हम कहते हैं ना कि इच्छा हमारे दुखों का कारण होता है, इच्छाएं जो है वो दुखों का कारण होती हैं, तो अगर हमने इच्छाओं को मार दिया तो दुख ठीक हो जाएंगे, मतलब दुख नहीं मिलेंगे हमें, ऐसा हो सकता है?
देखिए, यहाँ पे जब हम इच्छाओं की बात कर रहे हैं तो हर एक इच्छा से दुख नहीं आती है, है ना। जो इच्छाएं हम अननेसेसरीली के अपने लाइफ में ले आते हैं, अपने वातावरण से, दूसरों को देखकर, दूसरों को कॉपी करके, उन इच्छाओं से और इच्छाओं की पूर्ति में हमारे पास धैर्य नहीं होने से दुख आते हैं। हर एक इच्छा अगर हम समझें कि आत्मा के रूप में हम धरती पर अनुभव लेने के लिए आए हैं, सीखने के लिए आए हैं, तो इसको भी तो एक तरह से इच्छा बोल सकते हैं कि आत्मा की इच्छा धरती पर मानव शरीर के रूप में अवतरण होना, तो इस इच्छा से तो दुख नहीं है ना। तो हर एक इच्छा दुख नहीं देती। अगर हम अपने आप को समझते हैं, अपने व्यक्तित्व को समझते हैं कि जीवन का उद्देश्य क्या है, जीवन का जो उद्देश्य है जिसको धर्म कहा गया है भगवत गीता में, अगर हम अपने धर्म को समझ जाकर धर्म की दिशा में अगर हम आगे धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं और उसको पूरा करने के लिए जो रिजनेबल इच्छा होती है, जो ज़रूरत होती है, उसको पूरा करते हैं, तो उससे दुख नहीं आता है। अननेसेसरी दुख इच्छाओं से, और जब हम इच्छा को जल्दी पूरा करना चाहते हैं तब वो दुख बनता है। तो हमें जो बाहरी वातावरण से इच्छाएं पैदा हुई हैं उन इच्छाओं को छोड़ने की ज़रूरत है। जो नैसर्गिक इच्छा है, जो हमारी सोल प्लानिंग है, वो छोड़ने की ज़रूरत नहीं है।
यानी कि इच्छाओं, दुखों का जो कनेक्शन है इच्छा से, वो हम देखें तो है, कह सकते हैं
बिल्कुल है। इच्छाओं, इच्छाओं का कनेक्शन, इच्छाओं के कारण ही दुख होता है। गौतम बुद्ध ने यही कहा, expectation is the cause of misery.
दुख होता है और इच्छ-, इच्छा को खत्म भी नहीं कर सकते, मतलब वो तो आएंगी ही आएंगी।
जो हमारी प्राकृतिक है, अगर हम शरीर में हैं, तो शरीर को एक समय के बाद भूख लगेगी, तो ये भूख लगना हमारी ज़रूरत है, है ना। इच्छा हम उन इच्छाओं को हमें छोड़ने की ज़रूरत है जो हम अननेसेसरली कॉपी कर लेते हैं। जैसे अगर हमने कोई ऐड देखा, हमने कोई पिज़्ज़ा का ऐड देखा, उसके बाद देखने के बाद लगा कि मुझे ये पिज़्ज़ा खाना है, अब ये इच्छा पैदा हो गई। अब ये जो इच्छा जो बाहर से आ रही है, उन इच्छाओं से दुख होता है। जो हमारी भीतर से हमारे शरीर की ज़रूरत या हमारे इस जीवन की ज़रूरत जो है, उन इच्छाओं से दुख नहीं होता, क्योंकि वो तो हमारे धर्म को निभाने के लिए हमारे उसकी ज़रूरत है। अब रात में सोने का समय है तो नींद आ रही है, तब वो दुख नहीं है। अब हम रात के सोते समय अगर हम व्हाट्सएप चला रहे हैं, अगर हम फिल्म्स देख रहे हैं, अब रात में हम नहीं सोए तो हम दिन में फिर नींद आएगी, और दिन में नींद आएगी, हम दिन में काम कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें सो नींद की इच्छा होगी। अब वो इच्छा अपने समय से, अपनी राइट टाइमिंग से से बदल गई। जब उसे पूरा होना था तब वो पूरा नहीं हुई, अननेसेसरी हो गई, तब वो दुख ला रही है कि अगर सोने को नहीं मिल रहा है तो दुख है, अगर वो अपने प्राकृतिक रूप में पूरी हो जाती तो सब कुछ ठीक रहता। तो हमें प्रकृति को, प्रकृति के नियम को, अपनी प्राकृतिक ज़रूरतों को समझने की ज़रूरत है। और जब हम उसको समझकर करते हैं तो अपनी इच्छाएं, अन्य से इच्छाओं में हम उलझते नहीं। इसीलिए साधना करना और भगवत गीता पढ़ना जो है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है कि हम किन इच्छाओं को इंटरटेन करें, हम अपनी किन, अपने भीतर जो चाहते उठती हैं, हम किन चाहतों को के लिए हम आगे प्रयास करें और किन चाहतों को हम छोड़ दें, ये तो मेरे लिए नहीं है।
तो मैं आपसे जो ये सवाल पूछा उसका कारण अब दूसरा सवाल था, यानी जो मैंने आपसे बोला कि डेढ़ डेढ़ सौ दो दो साल जो योगी जी जाते हैं बहुत बहुत सालों तक, वो भी तो अपने परिवार को छोड़ते हैं। इच्छा मार दी ठीक है, लेकिन उनकी जरूरत भी थी, उनके परिवार को उनकी जरूरत थी, उन्होंने अपने परिवार को छोड़कर साधना चुन लिया।
हाँ।
गलत कर्म तो उनके भी हुए, उन्होंने भी तो किसी को दुख दिया।
नहीं तो यही पे नहीं, यहाँ पर, यहाँ पर बात समझने की बात है कि जब हम संन्यास परंपरा को अच्छे से देखते हैं तो पह-, होता था कि आपको अपने परिवार से परमिशन लेकर आना है। जब आपके परिवार में परमिशन मिला तभी आप संन्यास ले सकते हैं। अगर परमिशन ले-, लेकर लिया तब तो वो दुख नहीं है, क्योंकि उन्होंने स्वीकार किया है, है ना। और जो, अ, बहुत सारे ऐसे भी परिवार रहे हैं जहाँ पर जो अध्यात्म के महत्व को समझते हैं और ये गर्व की बात होती है कि परिवार में कोई संन्यास में जाना चाहता है, कोई अपना जीवन पूरी तरह से अध्यात्म को समर्पित करना चाहता है। तो दुख तब होता है जब उनको, उन माता-पिता को होता है जो नहीं समझते हैं कि अध्यात्म का महत्व है। बिना एल्डर्स के परमिशन के संन्यास नहीं दिया जाता है। इनको, आ, जो है वो भगोड़ापन का भाव है ये कि जिम्मेदारियों से, परिवार की जिम्मेदारियों से, संसार की कठिनाइयों से आप भाग रहे हैं। जो भागते हैं वो संन्यासी नहीं है। संन्यास जो है अगर हम शुद्ध रूप से समझें तो ये उच्चतर जीवन का चुनाव है।
कि एक फिजिकल लाइफ है, फिजिकल लाइफ से हम superhuman बनने के लिए हम आध्यात्मिक जीवन में हम प्रवेश कर रहे हैं, जिसके लिए आपको अधिक डेडिकेशन और डिवोशन की जरूरत है। वास्तव में अगर हम ठीक से समझें तो आध्यात्मिक जीवन में आपको अधिक मेहनत लगती है। फिजिकल लाइफ में जितनी मेहनत करने की ज़रूरत है एक रोजगार के लिए, एक जीवन के लिए, भोजन क-, क-, कमाने के लिए, उससे अधिक मेहनत, अधिक साधना लगती है जब हम आध्यात्मिक जगत में प्रवेश करें, जब हम superhuman बनना चाहें। superhuman का वर्ड हम यूज कर रहे हैं इसलिए, नहीं तो वो नैसर्गिक भी है, नेचुरल है।
superhuman की बार-बार बात आ रही है तो मेरे दिमाग में एक बड़ा ही अच्छा सा सवाल आ रहा है, superhuman बनने के बाद क्या चीजें आंखों से उठाते हैं जो दिखाते हैं टीवी में, क्या ये सब भी पॉसिबल है कि उनके पास बहुत ही अलग-अलग तरीके की शक्तियां आ जाती है? ये सब शक्तियां आती हैं एक्चुअल में?
इसको इस, इसको टेलीकाइनेसिस बोलते हैं।
हम्म।
टेलीकाइनेसिस की हम अपने थॉट से हम उसे मूव कर सकते हैं। और जैसे यूरी गेलर नाम के एक हीलर हैं, तो चीज़ों को मोड़ देना, चीज़ों को मूव करना, ये पॉसिबल है। लेकिन जब ये पावर्स आ जाती हैं तो फिर हम प्योरिटी पे क्वेश्चन जाएगा कि इसका उद्देश्य क्या है, क्या ये जो विशेष एबिलिटीज़ जो आती हैं, क्या इससे आप लोक कल्याण, जन कल्याण कर रहे हैं? और कितनी बार टेस्ट लिया जाता है, जो, जो सूक्ष्म जगत के जो देवता हैं वो टेस्ट करते हैं कि जब कोई ऐसा साधक है तो उसको कोई ऐसी चीज़ें दी गई तो इन, इन दिन के कारण क्या वो अपने मुख्य साधना के मार्ग पथ, पथ से भटक रहा है? अगर भटक रहा है तो फिर उसको आगे चीज़ें नहीं खुलती हैं। लेकिन अगर किसी के पास वो चीज़ें आती हैं और वो समझता है कि ये तो ठीक है, ये एक सिद्धि है जो आ गई और वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होता, या कभी उन सिद्धियों का उपयोग भी वो किसी को हेल्प करने के लिए करता है। लेकिन किसी को हेल्प जो करने की भी बात है तो यहाँ पे धर्म के अनुसार बात आएगी कि क्या उसको व्यक्ति को हेल्प करने की ज़रूरत है। कितनी बार किसी व्यक्ति को उसके कर्मों के अनुसार से अनुभव लेना जरूरी होता है, तो अगर उसको व्यक्ति को अनुभव लेना जरूरी है तो वहाँ पे उसको हेल्प करना, उस तरह से तुरंत हेल्प करना वो जरू-, वो की आवश्यकता नहीं है। तो सिर्फ एबिलिटी होने से, सिर्फ superhuman एबिलिटी होने से सबको हेल्प नहीं किया जाता। जहाँ पे हेल्प करने के लिए डिवाइन से परमिशन है, हायर विल से परमिशन है। तो टेलीकाइनेसिस भी पॉसिबल है थॉट पावर से या आंखों को देखकर, आंखों को देखकर मतलब अपनी, अपनी माइंड पावर से चीज़ों को मूव करना, ये भी पॉसिबल है।
मतलब जो हम अभी तक देखते आ रहे थे बहुत सारे ऐसे, अ, सी-, अ, सीरियल्स वगैरह में, महाभारत में, कि कोई जो, अ, भगवान जिनको हम कहते हैं या हम जो कहते हैं कि जो superhuman काइंड ऑफ हम कह सकते हैं, वो आंखों से जो है अपनी चीजें अपने पास खींच लेते हैं या मन की बात जान लेते हैं। आजकल तो ये बहुत सारे माइंड रीडर भी कर रहे हैं, तो हम क्या माइंड रीडर्स को हम superhuman बोल सकते हैं?
बिल्कुल भी नहीं। माइंड रीडर जो है वो ट्रिक है, वो इल्यूजन क्रिएट किया गया है, सामने वाले व्यक्ति को पता नहीं चल रहा है और वो कुछ चीज़ें ऐसी कर रहे हैं जो आपको वो भ्रम पैदा हो रहा है। ये जो superhuman एबिलिटीज़ है ये भ्रम पैदा नहीं होना है, ये आपके भीतर की आपकी सूक्ष्म शक्तियों का जागरण है।
जहाँ पे आप ज़रूरत पड़ने पर उन सिद्धियों का, विभूतियों का उपयोग कर रहे हैं। अगर ज़रूरत नहीं है तो उन सिद्धियों का, उन विभूतियों का प्रचार और प्रदर्शन नहीं कर रहे हैं। प्रचार और प्रदर्शन जब करते हैं या करने का किसी का टेंडेंसी होती है तो वो चीज़ें लेकर फिर देकर फिर उसे छीन ली जाती है, और ऐसा भी हुआ है। ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी में एक ऐसा वृत्तांत आता है कि एक साधक को उनके गुरु उसकी साधना जो है वो निर्बाध रूप से, फ्री रूप से चल सके, तो जब जब वो एकांत में, गुफा में रह के साधना कर रहा है तो वो उसकी जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए वो जो भी सोचे खाना खाने के लिए, वो उसके सामने प्रकट हो जाएगा, उसकी भूख मिट जाएगी और वो अपना आ, उसकी साधना वो कर सकता है। लेकिन ऐसा होता है कि वो व्यक्ति किसी व्यक्ति के सामने एक बार ये करके दिखा देता है और उससे उसका नेम फेम बढ़ने लग गया, तो फिर वो उसका तमाशा ही लगाने लग गया और लोगों को, लोगों के सामने वो करने लग गया कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। और जब ये ऐसा कर सकते हैं तो एक दिन फिर उसके गुरु प्रकट हुए कि मैंने तुमको किस चीज़ के लिए ये चीज़ दिया था, क्या दूसरों को दिखाने के लिए दिया था? दूसरों के सामने तुमने इस विद्या का मिसयूज किया तो मैं अपनी ये शक्ति सिद्धि वापस लेता हूँ। तो वो फिर से वो पहले वाली अवस्था में आ जाता है। तो जो ये विशेष काबिलियत है, इन काबिलियत का उपयोग जिस उद्देश्य से दिया जाता है या इसका जो लोक कल्याण जल कल्याण का उद्देश्य है, है अगर वो करने के लिए हम यूज करते हैं तब तो वो टिकती हैं या और उससे ज़्यादा की चीज़ें खुलती हैं। अगर हम विभूतियों का, सिद्धियों का मिसयूज करते हैं तो जो थोड़ा सा आपको टेस्ट लेने के लिए कई बार दिया जाता है कि हाँ इस व्यक्ति के अंदर कितनी पवित्रता है, तो फिर आपकी वो, आपको वो जो दिया गया है वो भी आपसे छीन लिया जाता है, तो आप फिर से अपने पहले वाली अवस्था पे लौट आते हैं।
यानी हम ये कह सकते हैं ना कि शक्तियां सबके अंदर है, उसे पहचानने की ज़रूरत है और साथ ही साथ आपको वो तब मिलेंगी जब आप प्योर होंगे, जब आप सोशल जो है कॉज के लिए, अच्छे कॉज के लिए आप उसको जो है करने की कोशिश करेंगे। अगर आप बैड इंटेंशन से करने जाएं तो नहीं मिलेंगी।
बिल्कुल,
तो यहाँ इंटेंशन बहुत मैटर कर जाता है।
यस, बिल्कुल। इंटेंशन और इंटेंशन के साथ साथ जो है कि आप उसका उपयोग किस प्रकार से करते हैं, है ना। कैजुअल चीज़ों के लिए उपयोग नहीं होता है। जब आपको कहा जाए, जब आपको निर्देश हो, तो जब आपको डिवाइन will का आदेश हो, तब उसका उपयोग करना, हर जगह पे उपयोग नहीं करना। अगर टेलीकाइनेसिस की एबिलिटी आ गई तो हर जगह मूव करने के लिए नहीं है, जहाँ पे बहुत ज़रूरी है वहाँ पे उसका उपयोग करते हैं तो फिर आप बिल्कुल कर सकते हैं।
यानी कि हमने एस्ट्रल ट्रेवल की बात की, हमने बात की इच्छाओं को कंट्रोल करने की, इसके अलावा हमने superhuman की भी बात की। मुझे आपकी सारी बातों से एक चीज़ तो जो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई वो ये है, इंसान के भीतर सारी चीज़ें हैं और ये सारी चीज़ें पॉसिबल हैं भी, लेकिन आपको अपने अंदर जो है सबसे पहले तो आपको साधना की ज़रूरत पड़ेगी, मेडिटेशन की ज़रूरत पड़ेगी, इसके बाद अच्छे इंटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि लोगों के अंदर आजकल थोड़ा कम ही होता है, लोग लालच की तरफ ज़्यादा चले जाते हैं, तो एक अच्छे इंटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी और क्या-क्या चीजें हैं जो इंसान अगर अपने अंदर थोड़ा सा चेंज कर ले, मैं superhuman की तो बात नहीं करूंगी, इंसान ह्यूमन ही बन जाए वही काफी है। तो एक अच्छा इंसान बनने के लिए क्या-क्या चीजें एक व्यक्ति के अंदर होना चाहिए?
बहुत अच्छा सवाल। इंसान होने के लिए हमें सबसे पहले तो हमें जो जो प्रकृति है हमें उसका सम्मान करना चाहिए। हमारी जो प्राकृतिक दिनचर्या है उसका हमें सम्मान करना चाहिए। कहने का मतलब जब हम सुबह सूरज जगता है उसके साथ हम जग जाएं। सुबह जगने के लिए जिस समय सनराइज हो रहा है उस समय जगने के लिए हमें रात में कब सोना है, हम उस टाइम में सोएं। अगर हम उससे देर सो रहे हैं, अगर हम निशाचर बन रहे हैं, तो फिर हमारे वो पूरा सिस्टम ही डिस्टर्ब होने लग जाता है, है ना। हमारे भीतर प्योरिटी तब आएगी जब हम प्रकृति के नियमों के साथ चलेंगे। तो सही समय पर सोना, सुबह सही समय पर जगना। हमें जो भोजन है हमारा, हमारा भोजन हिंसा के रास्ते से नहीं आए। अगर हिंसा यानी कि अगर हम एनिमल फूड, नॉनवेज फूड ले रहे हैं तो ये प्रकृति के नियमों के अनुकूल नहीं है। जब हम प्लांट फूड लेते हैं, जब हम एनिमल्स का रिस्पेक्ट करते हैं, तो ही ये ब्रह्मांड के लिए, पृथ्वी की सिस्टम के लिए के अनुकूल है और तब हमारा मानव जीवन जो है वो ठीक चल सकता है। तो हमें सात्विक भोजन, शाकाहारी भोजन लेने की ज़रूरत है, प्राकृतिक दिनचर्या को फॉलो करने की ज़रूरत है, हमें ऑनेस्ट रहने की ज़रूरत है, सत्यवादी बने हम। हम उतना ही बोलें जितना हमें पता है। चीज़ों को बढ़ा चढ़ाकर दूसरों को खुश करने के लिए हम ना बोलें। बहुत बार हमें कोई प्रॉफिट मिल रहा हो, मिलने वाला होता है तो हम चीज़ों को थोड़ा एक्स्ट्रा करके बता देते हैं। वो वो टेंडेंसी से हम बचें, है ना। जितना हमें पता है हम उतना बोलें, अनुमान से ना बोलें। अगर किसी चीज़ के बारे में नहीं पता है तो हम ना बोलें। कभी-कभी हमने कोई बात सुनी हुई है, लेकिन हम उस सुनी हुई बात को हम ऐसा बोल रहे हैं जैसे कि हम हम तो उस चीज़ को जानते हैं। सुनना, जानना, सुनना, मानना और जानना, ये अलग-अलग बातें हैं। हम जो जानते हैं हम उस पर ज़्यादा फोकस करें। जो मानना है वो सच हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जो हमने सुना, हो सकता है जिसने हमें सुनाया उसने भी किसी से सुना हो, तो वो पीछे की कड़ी में वो कितना सच है हमें पता नहीं है। तो सुनने हुआ बात है, अगर हम बोलते समय हम ये बोल रहे हैं ये मैंने सुना हुआ है या ऐसी मेरी मान्यता है, मेरा अनुभव नहीं है। ऐसे योगी जो 25 साल से भोजन नहीं किए हैं, मैं ऐसे योगियों से मिला हुआ हूं, तो मेरा ये अनुभव है कि हाँ ऐसे superhuman होते हैं। माननी हुई बात को अनुभव की तरह से नहीं बोलना चाहिए, अपने बोलने में सत्यवादिता हो, सच्चाई हो और हम अपने व्यक्ति के अपने पर्सनल जीवन से ज़्यादा कंसर्न हो। माइंड योर बिजनेस.
दूसरा व्यक्ति, कौन व्यक्ति क्या कर रहा है, क्या सोच रहा है, क्या खा रहा है, क्या पहन रहा है, इस डिस्कशन में हम जो जाते हैं ये बहुत ही अननेसेसरी है। इस और बहुत सारे विवाद इससे होते हैं, है ना। हमें अपने लिए कर सोचने की ज़रूरत है कि जो जीवन में जीना चाहता हूँ, जो क्वालिटी ऑफ लाइफ में जीना चाहता हूँ, अगर मैं superhuman बनना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, उसके लिए मैं क्या करूँ, हम क्या करें व्यक्तिगत रूप से, उस पर हमें फोकस करना चाहिए, ना कि दूसरे व्यक्तियों पे। दूसरे व्यक्तियों पे अगर हम फोकस नहीं करेंगे, अपने आप पे फोकस करेंगे, तो समाज में शांति यूं ही आ जाएगी। समाज में जो भी कन्फ्लिक्ट होता है वो यूं ही इसीलिए होता है कि हम दूसरों के काम में हम टांग अड़ाते हैं। हम अपने काम से काम रखें, माइंड योर बिजनेस, तो समाज में ही शांति आ जाएगी। हम दिनचर्या को फॉलो करेंगे, हम अहिंसा का पालन करेंगे, तो हम एक अच्छे इंसान बन जाएंगे।
अच्छे इंसान बनने के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं वो हमने जाना Dr. S. Ranjan से, और भी बहुत सारी बातें की हमने, एस्ट्रल ट्रैवल के बारे में बातें की, superhuman के बारे में बातें की। मेरे तो सवाल मैंने अपने लिए पूछे क्योंकि मुझे जो जो जानना था, और आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस थे। अब ये सारी बातें सुनने के बाद मुझे पता है आपके दिमाग में बहुत सारे थॉट्स आ रहे होंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे। तो आपके जितने भी सवाल, चाहे वो एस्ट्रल ट्रैवल हो, चाहे superhuman हो, चाहे हमने आत्माओं की भी बात की थी पार्ट 1 में, तो आत्माएं, अगर कुछ सवाल रह गया है तो जो भी दिमाग में आपकी क्वेश्चन आता है आप लिख डालिए, क्योंकि यहाँ आपको हमारे इस शो में आंसर मिलता है साइंस और Spirituality को कनेक्ट करके। तो जो लोग धार्मिक चीज़ों पे यकीन करते हैं उनको भी उनका आंसर मिलता है, और जो लोग साइंस से हर चीज़ पर ट्रस्ट करते हैं उनको भी उनका आंसर मिल जाता है। तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम नेक्स्ट पार्ट भी बहुत जल्दी लेकर आने वाले हैं। लेकिन जाने से पहले हम सबसे पहले अपने गेस्ट का थैंक यू करेंगे। शुक्रिया आपका, आप हमारे स्टूडियो में आए, हमें इतना सारा समय दिया, बहुत अच्छी अच्छी बातें कही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी अगले अच्छे टॉपिक पे, तब तक के लिए नमस्कार।